Hello Scorpions, तेख लेते हैं क्या messages आ रहे हैं आपके लिए November month आपके लिए कैसा रहने वाला है So अगर आपकी Moon राशी से या लगन से या नाम राशी से या चंत्रा राशी से आपके अगर Scorpio राशी बनती है तो definitely आप ये वीडियो देख सकते हैं And उसी के साथ साथ November month में क्या-क्या love, career, education में energies देखने मिलेगी ये हम जानेंगे आपके लिए So चलिए शुरुबात कर लेते हैं Scorpio राशी वालों के लिए कैसा रहने वाला November का महीना So यहां पर Scorpio सबसे पहरी चीज हेल्थ अच्छी दिख रही है Health में कार्द आएं आपके लिए the Ace of Wands के कार्ड जो की positive कार्ड माना जाएगा Health में आपकी energy अच्छी दिख रहे हैं कोई health issues थे भी तो भी कोई इन्हों ठीक टागी होते हुए दिखते हैं थोड़ा से देखो mood swings आपके रहेंगे आपको थोड़ा से gratitude practice करने की बहुत ज़दा ज़रूरत है Scorpio in the month of November में gratitude practice कीजएगा positive रहेगा अपनी तरफ से आपके लिए अच्छा माना जाएगा हो सकता है इन्हों कि शायद आपको भगवान जितना आप सोच रहे हो जितना आप मांग रहे हो उतना नहीं दे रहा है लेकिन जितनी आपकी ज़रूरत है ना उतना वो आपको ज़रूर ज़रूर दे रहा है सिर्फ आपकी देखने की बात है और आपको इन्हों उसकी analyze करने की बात है लेकिन चैट से आपके पास सब कुछ है लेकिन सब कुछ होते हुए भी आप खुश नहीं है यह कई बार जंदगी में होता है लेकिन यहाँ पर सबसे अच्छी प्राक्टिस तो यही माने जाती है कि आप ग्राटिटूर प्राक्टिस करो उपर वाले से कनेक्ट करो, इबादत करो, प्रात्ना करो कि जो तेरी मर्जी वो हो और जितना मुझे दिया है उसमें भी मैं खुश हूँ, जहां तक मैं आज पहुचा हूँ, उसके लिए भी मैं बहुत जाल शुकर गुजार हूँ अपनी mentally positive रहने के लिए, physically positive रहने के लिए ज़रूर ये practice की जाएगा, score points आपके लिए अच्छा माना जाएगा बात करने ते आपके career को देखते हुए, education को देखते हुए, बहुत अच्छे cards आए है the temperance के cards आए है and the sun के cards आए है, promotion है, fame है, recognition है, positivity देखी जारी है आपके career में exam से तो अच्छे जाते हुए दिख रहे है, good results आते हुए दिख रहे है, positivity दिख रही है, job मिलता हुआ दिख रहा है, business में success है, promotion है एक चीज़ है, balance करके चलना होगा, आपका काम और आपकी love life को, balance is required and also कितनी देर तक आप काम करो साथ में, rest is also required हर चीज़ों में balance, balance, balance करके चलना, scorpions थोड़ा moderation में करना, बहुत over काम भी करो तो बही active हो जाता है तो थोड़ा से moderation में चलना, routine भी आपके थोड़ी balance में by default चलेगी बट जो भी रहेगा, flow और divine की blessings आपके बनी हुई, जरूर जरूर देख रहे है, रोज सुभा उटकर सूर्य को नमशकार करें सूर्यदेव की आप blessing मांगे, अगर आप कोई government job के लिए देख रहे हैं, मैं हमेशा कहते हूँ, सूर्यदेव हैं जो आपको इसारी चीज़े दिलाएंगे तो जरूर उससे आप साप परात्ना कीजिएगा सो करियर उपर वाल की कृपा से नवेंबर में आपके लिए बहुत अच्छा साबित होगा अगर कुछ देखो बिग चेंजे जैसे नहीं भी हो रहा ना तब भी आपको लेगा कि लाइफ में आपका एक support दिख रही है, एक अच्छा flow आपके काम में बना रहेगा Scorpions तो अच्छी बात है, आगी मैं अगर बात कर लेती हूँ आपके लिए लव लाइफ में कैसी वाइब रहने वाली है, लव लाइफ में देखिए, communication मुझे होती हुए दिख रही है, एक अच्छी energies दिख रही है, एक अच्छी understanding रहेगी आपके और आपके partner के वीश में, को और कोई problem हो भी गई है, मानलीजे, कोई issues हो भी गई है, तो यह कैसा है अभी मामला, यह आपका इस मन्त में बात्चीत भी हो जाएगी, recovery भी हो जाएगी, ठीक टाक हो जाएगी situation, no need to worry with that, okay Scorpions, तो all over मैं कहूंगी, reading positive ही है, optimistic मुझे आपके लिए देखिए, वैसे ना by default काम पर focus करना है, पैसा है priority, work is priority, हमें उस पर ध्यान देना है, उसके लबाँ आप यापके partner abroad जाने की तियारी कर रहे हो जाना चाहते हो, तो उसमें progress आगे होता जाएगा, बात आगे बंती जाएगी, अच्छे results आपको देखने मिलेंगे, शादी के योग वगेरा के लिए तो November मांत में मुझे इतनी strong नहीं दिखाई दे रहे है, Scorpions तो ये कुछ अभी तक मुझे energies देख रहे हैं, आगे हम और देख रहे थे क्या messages आपके लिए आ रहे हैं Okay, सबसे पहला जो आपके लिए काड आए नो, Good Health Restored, I think शयर्ड आपको पास में कोई health issues थे, Scorpions तो यहाँ पर एक और Assurity आगी, Tarokas में भी अच्छे health दिख रहे थे, Angels में भी अच्छी energies आगी, आपकी health ठीक होती हुए दिख रही है, आपकी health में सुधार आता हुआ दिख रहा है, आपके hard work का result आपको अच्छा मिलेगा, आगे good fortune, Maadurga की blessing आती हुए दिख रही है आपके उपर, आप चायद Maadurga से नहीं connect होते हैं, नहीं मानते हैं, अगर मानते हैं सो बहुत अच्छी बात है, नहीं मानते हैं तो समझ लेजे, कोई ना कोई Divine की, कोई ना की उपरवाल की कृपा आपके उपर बनी हुए दिखते हैं, जो कि अच्छी energies है, आगे आपके लिए जो energies दिख रही है, yeah, good good, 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 sudden love, and जो भी आप manifest करें हो, वो sudden भी आपके favor में manifest होता हुआ दिख रहा है, कुछ अचानक से good luck, कुछ अचानक से अच्छी चीज हो गई, होती हुए दिख रहे हैं, टारो कास में मुझे ऐसे energies आपके लिए दिख रहे हैं, angel messages में भी में को सारी energies दिख रहे हैं, and good health क cards आगे, now this indicates कि आपकी health को लेकर अच्छी energies जरूर जरूर नवेंबर में अच्छी health रहने वाली है, और देखना, आपका काम अगर आपको लग रहे हैं, कि थोड़ा सा slow चल रहा है, तो उसमें tension आप मत लीजेगा, because अगर आपका काम थोड़ा slow चल भी रहा है, लेकिन वो ए आते हो, आपको रहते हैं, यही है life जंदिगी पर यही करते रहा है, इसके लावा कुछ भी नहीं है जंदिगी में, इस type के energies आप experience कर सकते हैं, but at the end आपको उसके अच्छे results मिलेंगे, routine में ही आपके काम बनते बनते, आपको बताने चलेगा, कब वही काम आपका upgrade होकर आप हम नहीं कर सकते हैं, हमारी मेहनत इस पर जरूर असर दिखाती है, but जो sudden level upgrade से उपर वाले करते हैं, इसे उपगवान करते हैं, so yes, Scorpions, यह कुछ vibe है, energies मुझे आपके लिए, अभी तक दिखाई देरी, अगर मैं all of our reading and energies को देखो भी, so मैं यही कहूँगी, कि देखो positive reading है, अ इसके अलावा मैं कहूँगे कि it's all good, you know, और जरूर अपनी तरफ से आप अच्छा सोचेगा, अच्छा diet अपने जरूर खानी है, health को लेकर के अच्छे cards आए है, so अच्छी diet, अच्छी health आप रखेगा, जिससे आप और active feel करो, और positive feel करो, तो वो आपके लिए और blessings लेकर आ है, comment box में मुझे बताईएगा, thank you so much